कि डुपट्टा के आठका सांकल में कम बखत लगा दर पर तुम खड़े हो और एक शेर है कि कुछ जख्म अब पायाब है मतलब कम गहरे तो कुछ जख्म अब पायाब है कुछ हैं अभी ताजे ही कुछ जख्म अब पायाब है कुछ हैं अभी ताजे ही खिड़कियों से तो अब भी जाकने आ जाता है बंद दिखते हैं उसके बस दर्वा से तो महबबत की बाते चल रही है तो मेरे लिए अगर कहूं महबबत करना यहां इस टेज पर खड़े होने के जैसा ही है क्योंकि मैं दोनों में नर्वस होती हूं हाँ मैं दोनों में नर्वस होती है से लिए मतलब वो कहते हैं ना कि ये इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए तो बस इतना मैंने समझ ली है तो इसी पर एक शेर है कि इश्क से मिलकर देखा था इश्क से मिलकर देखा था जीना मुहाल कर गया कुर्बत में लास छोड़ कर कबर मिट्टी से भर गया ईश्ख से मिलकर देखा था, जीना मुहाल कर गया, कुरॉबत में लाष चोड़ कर कबर मिट्टी से भर गया प्यार के बहुत सारे पहलो होते हैं, बहुत सारे फेसे होते हैं तो मैं ना तो ब्रेकप पे सुना रही हूँ, ना ही मैं है, हैश्टाग कपल गोल्स पे सुना रही हूँ, बट हाँ, ना तो मैं ब्रेकप पे सुना रही हूँ, ना ही मतलब कपल गोल्स पे सुना रही हूँ, बट हाँ, आप लोग शायद कही ना कहीं तो रिलेट करी लोगें तो एक शेर है कि अब उससे बात नहीं करनी अब उससे बात नहीं करनी पर अब बात उसी की करनी है दिन दे दिया एज जिन्दिगी तुझे अपना मगर रात उसी की करनी है मगर रात दिन्दे दिया एज जिन्दिगी तुझे अपना मगर रात उसी की करनी है और बक्षे अगर मुफ्त में मुझे खुदा से एक हसरत खास उसी की करनी है मैं क्या करू इन दिवानों का? मुझे बत तमीजिया बस बरदाश उसी की करनी है तो एक छोटी सी कविता है कविता का नाम है उसे पसंद है यह कविता का नाम है उसे पसंद है हाँ तो इसको शुरू करने से पहले इसका छोटा सा डिश्क्लेमर दे दू आप लोग को यह कविता सुनते टाइम शायद आप लोग को लगे कि यह जो कविता है यह साक्षात आपके सामने खड़ीए तो प्लीज उस गलत फेमे पर यखीन मत करिएगा ठीक है तो उसे पसंद है बातें बेहसाब बताना कुछ कहते कहते चुप हो जाना उसे जताना उसे सुनाना वो कहता है उसे पसंद है उसे जताना उसे सुनाना वो कहता है उसे पसंद है ये निगाहें खुला मैं खाना है ये चश्मों के जिसे लाइन के इंटेंशिटी को जज मत करना तो ये निगाहें खुला मैं खाना है वो कहता है दर्बान बिठा लो हलका सा बस हलका सा वो कहता है तुम काजल लगा लो हलका सा बस हलका सा वो कहता है तुम काजल लगा लो वैसे ये मेरा शौक नहीं पर हाँ उसे पसंद है डुपट्टा एक तरफ ही डाला है अब ये मैंने आपको बताया था कि प्लीज उस गलत पहमी पे यकीन मत करना ये सिरफ एक कोइंसिडेंस है तो डुपट्टा एक ही डाला है उसने कहा था उसने कहा था कि सूट सादा ही पहन लो बेशक तुम्हारी तो सूरच से उजाला है तुम्हारे होटों के पास जो तिल काला है बताया था उसने उसे पसंद है वो मिलता है तो हस देती हूँ चलते चलते हाथ थाम कर उससे बेपरवास सब कहती हूँ और सोहबत में उसकी सोहबत में उसकी जब चलती है हवाएं मैं हवाओं सी मध्धम बहती मैं हवाओं सी मध्धम बहती हूँ मनत पढ़कर मनत पढ़कर नदी में पत्थर फेकना मेरा जाते जाते यू मुड़कर देखना मनत पढ़कर नदी में पत्थर फेकना मेरा जाते जाते यू मुड़कर देखना और वो घुजरे जब इन गलियों से मेरा खिड़की से छट से छुप कर देखना हाँ उसे पसंद है जुल्फों को खुला ही रख लेती हूँ उसके कुलहड से चाए चख लेती हूँ मैं मंदर में सर जब ढख लेती हूँ वो कहता है उसे पसंद है इस कविता की ये कुछ हाकरी पंक्तियां है कि ये जुमका उसकी पसंद है ये भी इतिपाक ही है कोइंसिडेंस है ये जुमका उसकी पसंद का है और ये मुसकुराहट उसे पसंद है लोग पूछतें है सबब मेरी अदाओं का मैं कहती हूँ उसे पसंद है बहुत बहुत शुक्रिया यह था निदी की तरफ से एक इश्क का पहलू, अगर आपके पास भी कोई इश्क का पहलू है और हमार साथ बाठना चाहते हैं तो वीडियो की रिस्क्रिप्शन में एक लिंक है और अगर आपको यह पहलू पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, and to indulge in a royal feast, order from behirusbiryani.com.